इस वीडियो में बात करेंगे कोटक नियो के trade Free Plan के बारे में। इस वीडियो में जो टॉपिक कवर करने वाले हैं वो होंगे आपके account opening charges, MC charges जो कि मैं आपको एक्सप्लेन करके बताने वाला हूँ, ब्रोकरेज चार्जेस या फिर इनके अदर चार्जेस। अदर चार्जेस में आपके इनके auto secure of charges, call and trade charges, GST, यहाँ पर आपके ये चार्जेस भी हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले नंबर पर बात की जाए अकाउंट ओपनिंग की, तो यहाँ पर अकाउंट ओपनिंग के लिए आपको कोई भी फीस नहीं देनी होती है, जो कि आपका टोटली फ्री होता है। एज एलिजिबिलिटी की बात की जाए तो जब आप इस प्लान को चॉइस करते हैं तो यहाँ पर इनके जो प्लान एज रखी गई है वो है तीस प्लस, यानी कि आपकी उम्र तीस से ज़्यादा होनी चाहिए, तभी आप इस प्लान के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। अगर आप इस प्लान को चॉइस करते हैं तो अभी की सब्सक्रिप्शन फ़ीस है वो ज़ीरो रखी गई है। ब्रोकरेज चार्जेस और इंटरेस्ट रेट की बात की जाए तो आपका ऑल इंटरडे ट्रेड्स हैं जो ज़ीरो रखा गया है। स्टॉक डिलीवरी की बात की जाए तो zero point two five percent के हिसाब से चार्जेस लगने वाला है। आपका all carry forwards F and O trades होंगी जो आपका ट्वेंटी रुपये पर ऑर्डर के हिसाब से चार्जेस लगने वाला है। ब्रोकरेज चार्जेस और इंटरेस्ट रेट की बात की जाए तो आपका ऑल लिक्विड ई टी एफ्स हैं जो आपके, वो आपका डिलीवरी के अंदर जो ट्रेडिंग करेंगे तो zero point zero one percent के हिसाब से चार्जेस लगेगा। अगर आप यहाँ पर ऑल अदर ई टी एफ्स की बात करें तो डिलीवरी के अंदर आपको zero point zero five percent के हिसाब से चार्जेस लगने वाला है। Interest on margin trading facility की यानी कि एम टी एफ की, तो यहाँ पर zero point zero four nine percent के हिसाब से पर डे पर आपको चार्जेस लगेगा। इसके बाद आपका आउटस्टैंडिंग डेबिट बैलेंस की बात की जाए तो इस पर आपको zero point zero four nine percent के हिसाब से ही पर डे के हिसाब से चार्जेस लगने वाला है। अब बात करते हैं switching fees for existing client. अगर आप कहीं पर एग्जिस्टिंग क्लाइंट हैं इनके पहले से, जैसे कि कोटक सिक्योरिटीज़ पर आपने डीमैट अकाउंट बनाया हुआ है और आप कोटक नियो में स्विच करते हैं अपने अकाउंट को, तो इसके लिए आपको एक फ़ीस देनी होती है जो कि चार सौ निन्यानवे रुपये प्लस जी एस टी होने वाली है। अब बात करते हैं शेड्यूल ऑफ डीमैट चार्जेस की, तो आपका जो रिमैटलाइजेशन चार्जेस है वो डेढ़ सौ रुपये पर सर्टिफिकेट प्लस पचास रुपये रिक्वेस्ट के हिसाब से चार्जेस लगेगा। रीमैटलाइजेशन की बात की जाए तो आपको सौ सिक्योरिटीज़ पर आपका जो चार्जेस लगेगा वो दस रुपये लगने वाला है। चाहे आपके शेयर, बॉन्ड, म्यूचुअल फंड्स ये आपके इसमें आते हैं। इसके बाद अगर आपका जो सौ से ज़्यादा सिक्योरिटीज जाती हैं तो यहाँ पर आपको पंद्रह रुपये आपके अलग से लिए जाएंगे। अब बात करते हैं अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस के बारे में। आपका अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस किस तरह से लगने वाला है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस रखा गया है वो टोटल छः सौ रुपये रखा गया है, पर आपको एकदम से ही ये छः सौ रुपये चार्जेस नहीं लगेगा। ये डिपेंड करता है आपके अकाउंट होल्डिंग पर। सबसे पहले हम जानते हैं कि फॉर बीएसडी कस्टमर यानी कि इनके जो क्लाइंट हैं बीएसडी यानी कि बेसिक सर्विस डीमैट अकाउंट अगर आप इसकी सेवा लेते हैं तो आपको जो होल्डिंग है वो ज़ीरो से पचास के बीच में रहती है, तो यहाँ पर आपको ज़ीरो एमसी चार्जेस लगेगा। इसके बाद अगर आपकी होल्डिंग पचास हज़ार से लेकर दो लाख के बीच में जाती है तो जब भी आपको सौ रुपये प्लस जीएसटी पर साल के हिसाब से एमसी चार्जेस देना होता है। इसके बाद अगर आपका एमसी चार्जेस जो ज़्यादा लगेगा वो दो लाख प्लस यानी कि आपका जो होल्डिंग है वो दो लाख प्लस जाता है तो ही आपका जो एमसी चार्जेस है वो पचास रुपये पर मंथ के हिसाब से चार्जेस लगने वाला है। ठीक है, इसके बाद आपका जो यानी कि दो लाख प्लस जाती है होल्डिंग तो इसके बाद आपका जो अकाउंट है वो नॉन बीएसडी में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। दोस्तों अब हम जानते हैं कि बीएसडी अकाउंट क्या होता है। इसे हम बोलते हैं बेसिक सर्विस डीमैट अकाउंट। ये दो तरीके से हो सकता है, या तो आपकी होल्डिंग ज़्यादा जाती है जब आपका बीएसडी अकाउंट हो जाता है नॉन बीएसडी के अंदर, या फिर आपके पास एक से ज़्यादा डीमैट अकाउंट होते हैं तो आप नॉन बीएसडी की सेवा लेते हैं। इसके बाद अगर आप नॉन बीएसडी क्लाइंट हैं इनके और आपके पास पहले से ही कई डीमैट अकाउंट है या फिर आपकी होल्डिंग ज़्यादा है तो यहाँ पर आपका ज़ीरो से एक हज़ार रुपये अगर इसका अकाउंट के अंदर जाता है, इस प्लान के अंदर जाता है होल्डिंग में, तो ज़ीरो चार्जेस एमसी चार्जेस लगेगा। इसके बाद अगर आपकी होल्डिंग एक हज़ार प्लस जाती है इसी अकाउंट के अंदर यानी कि कोटक नियो के trade Free Plan के अंदर आपकी एक हज़ार से ज़्यादा होल्डिंग जाती है और आप नॉन बीएसडी में आते हैं तो आपको पचास रुपये प्लस जीएसटी पर मंथ के हिसाब से पे करना पड़ेगा, जो इनके एमसी रूल बताए गए हैं। इसके बाद हम बात करते हैं टैक्स एंड रेगुलेटरी के बारे में। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इन टैक्स एंड रेगुलेटरी को आप वीडियो को रोक कर अपने आराम से देख सकते हैं, क्योंकि अगर मैं इन सभी को बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है। इसके बाद हम बात करते हैं जीएसटी के बारे में। दोस्तों जीएसटी है जो आपका अठारह परसेंट चार्जेस किया जाता है। अब ये अठारह परसेंट चार्जेस है जो आपका ब्रोकरेज चार्जेस पर भी टैक्स लगता है, आपके ट्रांजैक्शन चार्जेस है जो इस पर भी जीएसटी लगता है, और आपके सेवी फीस है जो इस पर भी आपका ट्रांजैक्शन टैक्स है जो जीएसटी है वो लगता है। ये सभी पर अठारह परसेंट जीएसटी मेंशन किया जाएगा। इसके बाद हम बात करें सेबी चार्जेस की, तो आपका सेबी चार्जेस है वो आपका दस रुपये पर करोड़ के हिसाब से आपको लगने वाला है। अब बात करते हैं फंड ट्रांसफ़र चार्जेस के बारे में। यहाँ पर आपका जो यूपीआई होगा वो टोटली फ्री काम करेगा, यानी कि आपको इसके लिए कोई चार्जेस नहीं देना होता है। यूपीआई की जो लिमिट होगी हमारी दो लाख रुपये तक की होगी। इसके बाद अगर आप यहाँ पर नेट बैंकिंग गेटवे यूज़ करते हैं, अपनी बैंक का जो आपका नेट बैंकिंग है उसे यूज़ करते हैं, तो इसमें जो आपका सात रुपये आपको चार्जेस देना होता है, जो कि ट्रांजेक्शन वैल्यू रखी गई है। पर डिपेंड करता है कि आप कौन सी बैंक की नेट बैंकिंग यूज़ करते हैं, वहाँ पर आपका यानी कि नेट बैंकिंग चार्जेस अलग भी हो सकता है। अगर आप यहाँ पर चेक की बात करते हैं तो यानी कि अगर आप चेक प्रोसेसिंग फ़ीस की बात करें तो यहाँ पर आपको पचास रुपये जीएसटी लगने वाला है। यहाँ पर आप चाहे चेक को डिपॉजिट करें चाहे विड्रॉल करें, यहाँ पर आपको पचास रुपये का चार्जेस लगने वाला है चेक को यूज करने पर। इसके बाद अगर आपका चेक बाउंस होता है तो चेक बाउंस चार्जेस भी यहाँ पर लगने वाला है, जो कि ऑनलाइन आपका साढ़े तीन सौ रुपये और ऑफलाइन आपका पाँच सौ रुपये आपका बैंक चार्जेस आपसे लेता है। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं कॉल एंड ट्रेड चार्जेस की। तो कॉल एंड ट्रेड चार्जेस आपका यहाँ पर कुछ इस तरह से लगेगा, जो कि आपका नब्बे रुपये प्लस जीएसटी आपको अपने ऑर्डर पर देना होता है। दोस्तों ये थे इनके सभी चार्जेस। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you for watching this video.